चलो एक क्रियाकलाप करके ये जानते हैं कि एक ही वंश के अंदर क्या-क्या समानताएं हैं तथा उसकी अन्य वंशों से क्या असमानताएं हैं। जब हम देसी और जर्सी गाय के शारीरिक गुणों का अध्ययन करते हैं तो हम ये पाते हैं कि उनके गुणों में बहुत ही कम अंतर होता है। लेकिन जब हम भीड़ यानी झुंड में जर्सी गाय को देखते हैं तो हम उसकी ऊंचाई तथा कद काठी से उसे दूर से ही पहचान सकते हैं।
लेकिन जब हम गाय और बंदर को देखते हैं तो हम पाते हैं कि गाय की अपेक्षा मनुष्य और बंदर में ज़्यादा समानताएँ हैं। हालाँकि ये सभी स्तनधारी हैं।